मध्य प्रदेश बोर्ड वार्षिक परीक्षा 2023 का सामाजिक विज्ञान कक्षा दसवीं का होने वाला 7 मार्च का पेपर संपूर्ण सॉल्यूशन के साथ दोस्तों आप प्राप्त करने वाले हो। यदि इस वीडियो को लास्ट तक देख के जाओगे तो जिस प्रकार बुगलों में हंस अलग चमकता है ना, उस प्रकार विद्यार्थियों में आप लोग अलग चमकेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सही समझ रहे हैं, सही सुन रहे हैं। 7 मार्च को होगा वायरल। जी हाँ, अगर एक भी प्रश्न बाहर चला जाए ना तो गारंटी के साथ कह रहा हूँ 100% अब आप बनेंगे टॉपर। सिर्फ इस वीडियो को लास्ट तक देखकर जाइएगा। मध्य प्रदेश की होने वाली वार्षिक परीक्षा कक्षा 10वीं सामाजिक विज्ञान का पेपर रहेगा 7 मार्च, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। वायरल प्रश्न का सॉल्यूशन, संपूर्ण सॉल्यूशन आप प्राप्त करने वाले हैं। तो दोस्तों वादा है आपसे कि एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा, लेकिन इतना वादा भी है कि वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा। वीडियो को लास्ट तक देखो और, और नंबर प्राप्त करो, टॉपर बन जाओ। जी हाँ दोस्तों, इसी प्रकार खास अंदाज में आज आपको वीडियो प्राप्त होने वाला है सामाजिक विज्ञान का, जो 7 मार्च का पेपर होने वाला है आपका। तो दोस्तों अब बिना देर के हम स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लो। ऑल सब्जेक्ट के वीडियो आपको एक के बाद एक मिल रहे हैं तो, और घंटी के बटन को ऑल पर करना ना भूले। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, घंटी की बटन को ऑल पर कर लो। ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी भाई बहनों को शेयर कर दो, अपने सभी गोलू मोलू दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले। चलिए स्टूडेंट्स, बिना देर के हम स्टार्ट करते हैं। अगर आप वीडियो को आप लास्ट तक देख के जाएंगे तो जिस प्रकार से मैंने कहा ना कि जिस प्रकार से बुगलों में हंस अलग दिखता है, उसी प्रकार आप भी नज़र आओगे, क्योंकि दोस्तों एक भी क्वेश्चन आपका पेपर से बाहर नहीं जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। पूरा का पूरा पेपर साथियों, जो आपका 7 मार्च में यदि एक भी क्वेश्चन पेपर से आउट हो जाए ना दोस्तों, तो मेरा नाम बदल देना। यहाँ पर सिर्फ वीडियो आपको लास्ट तक देखना है और पास नहीं दोस्तों, टॉपर बनेंगे यदि हमारे द्वारा जो वीडियो आपको प्रोवाइड करवा जा रहे हैं उन वीडियोस को आप पूरा देखते हैं। चलिए जल्दी से अब अपने हाथ में कॉपी और पेन उठा लीजिए, जल्दी से अपने शस्त्रों को धारण कर लो मेरे दोस्तों। एक विद्यार्थी के शस्त्र क्या होते हैं? कॉपी और पेन। जल्दी से उठा लीजिए और रच डालो इतिहास कि हमने एक महीने में पढ़कर या इतने दिन में पढ़कर दमदार तैयारी कर ली और अच्छे अंक प्राप्त कर लिए। तो भारत में कितने प्रतिशत स्तनधारियों के लुप्त होने का खतरा है?
तो कितने स्तनधारी लुप्त हो रहे हैं? 20% स्तनधारी। देखिए बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको ट्रिक से बताऊंगा, बस मज़े से और दमदार तरीके से वीडियो को लास्ट तक देखते जाओ। और जो जो नए जुड़ते जा रहे हैं शेयर कर दो, जितने भी लाइव क्लास में नए हमारे नए नए गोलू मोलू जुड़ रहे हैं शेयर कर दो अपने सभी भाई बहनों को, अपने व्हाट्सअप ग्रुप पर शेयर कर दो, अपने स्टेटस पर लिंक को डाल दो कि पास होना है तो बस इस वीडियो को देखो और पास हो जाओ। जी हाँ दोस्तों, तो 20% स्तनधारियों के लुप्त होने का क्या है, खतरा है। अगला क्वेश्चन, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? तो सरदार, सरदार तो भैया सरदार तो कहाँ नहाते हैं? नर्मदा नदी में नहाते हैं, क्योंकि वो कौन है? वो सरदार है। तो अगली ट्रिक है आपकी ये क्या कि सरदार, सरदार कौन सी नदी में नहाते हैं? नर्मदा। तो जो सरदार सरोवर बांध है वो नर्मदा नदी पर है। अगला क्वेश्चन, भारत में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य। भाई साहब कपास, कपास की बात आती है तो कपास, कपास किसको कहते हैं? रुई को कहते हैं। और रुई, रुई यदि रुई का अगर आपको बिस्तर बनाना है तो उसके लिए कहाँ जाने पड़ेगा? कहाँ जाना पड़ेगा? महाराष्ट्र से रुई लानी पड़ेगी। अगला क्वेश्चन आप मत भूल जाना, रुई कहाँ मिलेगी? महाराष्ट्र में। कपास, कपास की क्या बनती है? रुई बनती है। रुई के लिए कहाँ जाना पड़ेगा? महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे प्राचीन और प्रमुख उद्योग कौन सा है? तो भारत का सबसे प्राचीन और प्रमुख उद्योग कौन सा है? तो भाई साहब हम क्या पहनते हैं, सबसे प्रमुख पूछा है उद्योग, तो सबसे महत्वपूर्ण तो भाई साहब हमारे शरीर के लिए क्या होता है? कपड़ा होता है। क्या होता है? कपड़ा, वो भी कौन सा? सूती वाला। कौन सा वाला? सूती वाला, ठीक है, क्योंकि सूती नहीं होगी तो जो हमारे रेशमी कपड़े उनमें हमें क्या लगती है? ठंड लगती है, और सूती कपड़े क्या देते हैं? गर्मी देते हैं। तो सबसे प्राचीन और प्रमुख उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग। अगला क्वेश्चन, भिलाई इस्पात संयंत्र कहाँ है? तो भिलाई इस्पात संयंत्र कहाँ है? तो भिलाई, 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 भील आई कहाँ से आई? छत्तीसगढ़ से। कहाँ से आई? छत्तीसगढ़ से। तो जैसे ही भिलाई का नाम आए तो वो कहाँ से आई? छत्तीसगढ़ से, ठीक है। इस प्रकार से आप याद रख लेना, कोई भी बच्चा बुरा ना माने, ठीक है। मैं आप लोगों को याद करवाने के लिए सब कुछ बोल रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। अगला क्वेश्चन आपका, भारत में रेलवे जोन की कुल संख्या कितनी है? तो भारत में रेलवे जोन की कुल संख्या कितनी है? तो भारत में रेलवे जोन की कुल संख्या कितनी है? अठारह है। तो आपको ऐसे याद रखना है, भारत में कितने जोन, कितने डोन, भारत में कितने डोन? अठारह डोन। कितने डोन? अठारह, ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है। और अठारह ऑप्शन में नहीं हो तो कितने लगाएंगे? सोलह। कितने लगाएंगे? सोलह, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न नंबर दो देखेंगे मेरे दोस्तों, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। अब देखिए यहाँ पर आप टेंशन न करना बिल्कुल भी, ठीक है। जितने वीडियो में आपके लिए सोशल साइंस मतलब सामाजिक विज्ञान, हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश, गणित, जितने भी वीडियो विज्ञान, जितने वीडियो मैं लेकर आ रहा हूँ, इन्हीं वीडियो को देखिए। मैं गारंटी से कह रहा हूँ सफलता आपके कदम चूमेगी साथियों, ठीक है। पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, मतलब दूसरे का पहला, देश का सर्वाधिक बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का प्राधिकरण है, तो इसमें खालिस्तान में क्या जाएगा? सहल, सेल आ जाएगा, ठीक है, सेल यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, सेल, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सीमा सड़क संगठन में बनाया गया, तो देखिए सीमा सड़क संगठन किस लिए बनाया गया, तो ये बनाया गया, कब बनाया गया? 1960 में बनाया गया। कब बनाया गया? 1960 में बनाया गया। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन हर बार आते हैं और यही क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलने वाले हैं। फ्रांसीसी का कलाकार फ्रेडरिक सारियू ने चित्रों की श्रृंखला बनाई। कितने चित्रों की श्रृंखला बनाई थी? चार चित्रों की। कितने चित्रों की? चार चित्रों की बनाई थी। अगला क्वेश्चन, नेपोलियन की हार में हुई थी। जो नेपोलियन था वो कौन से सन में हारा था? तो दोस्तों वो हारा था 1815 में, 1815 में हारा था। और गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए, तो गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए 1915 में, 1915 में लौटे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, द्वितीय विश्व युद्ध में समाप्त हुआ, तो दूसरा जो विश्व युद्ध है वो कब समाप्त हुआ? 1945 में, ठीक है। टेंशन न करना, इन क्वेश्चनों को याद करिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर दे देंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे तीसरा वाला। अगला क्वेश्चन साथियों तीसरा वाला, सही जोड़ी का मिलान कीजिए। सही जोड़ी का मिलान करना है। देखिए spinning jenny machine, spinning spinning jenny machine James Hargreaves को मिलाओगे और पूना पैक्ट इसको मिलाओगे 1932 में, ठीक है। और राज्य पुनर्गठन आयोग 1956 में। और आधा से ज़्यादा आबादी गरीब किसकी है? यह है बांग्लादेश की। और बंदरगाह, तो ये बंदरगाह है गुजरात में। और गैर प्रजातांत्रिक देश ये है आपका चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, एक शब्द एक वाक्य में उत्तर देखिएगा। पहला, भारत में सबसे कम साक्षरता दर कहाँ है? बिहार। और दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में हुए लाहौर अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। निजी उद्योग, निजी क्षेत्र के एक उद्योग का नाम बताइए, तो टिस्को।
टिस्को शॉर्ट फॉर्म में आप लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, 2011 में देश की आबादी में अनुजनजातियां एसटी का हिस्सा कितना है? तो एसटी जिनको बोला जाता है अनुजनजातियां, इनका जो हिस्सा है वो 8.6%। श्रीलंका कब स्वतंत्र राष्ट्र बना? तो ये 1948 में बना। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका, बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा किए गए निवेश को क्या कहते हैं? इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विदेशी निवेश। क्वेश्चन नंबर पांचवा, पांचवें में आपको सत्यफत्य बताना है। वैसे आपको यहाँ पर आपको टिक भी लगा हुआ मिल रहा है। क्यों दोस्तों? क्योंकि कोई बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनके पास टेलीग्राम चैनल नहीं है, इस कारण से पहले ही पेपर में मैंने टिक लगा दिए, लिख दिए हैं, ताकि किसी भी विद्यार्थी का गलत ना हो। जिसके पास टेलीग्राम है वो तो पीडीएफ डाउनलोड कर लेगा, लेकिन जिसके पास नहीं है वो स्क्रीनशॉट ले लेगा, तो उसके पास आंसर सहित स्क्रीनशॉट पहुंच जाएगा। कहीं ग्राम पंचायतों को मिलाकर पंचायत समिति का गठन किया जाता है, तो बिल्कुल सत्य। देखिए सत्य फत्य में कभी भी रॉन्ग और राइट का निशान लगाकर नहीं आएंगे, सत्य फत्य लिखेंगे, है ना। ये लिखा है सत्य, जो जिस पर राइट लगा है उस पर सत्य, जो कट रहा है उस पर क्या लिखोगे, असत्य लिखोगे, है ना। तो यहाँ पर आंसर आपको मिल रहा है। दूसरा, संसार में तानाशाही, लोकतंत्र, राजतंत्र सरकारें विद्यमान हैं, बिल्कुल सत्य। और औसत आय को प्रति व्यक्ति आय नहीं कहा जाता, तो ये होगा आपका सत्य। और सीमेंट का कारखाना द्वितीयक क्षेत्र में आता है, बिल्कुल सत्य। और साहूकारों की महत्वपूर्ण भूमि भूमिका कृषि वित्त में नहीं रही है, तो यहाँ पर देखेंगे, अ, साहूकारों की महत्वपूर्ण कृषि भूमि वित्त में नहीं रही है, तो असत्य। और यूरोपीय संघ का मुख्यालय बेल्जियम में नहीं है, ये भी क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 से लेकर 7, 8, 9, 10, इन क्वेश्चनों को एक बार नज़र डालिए इन क्वेश्चनों पर। और ये क्वेश्चन हमारे द्वारा आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे, या आप स्वयं अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, यदि याद नहीं है तो इन क्वेश्चनों के अलावा आपको कुछ और पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। और साथ ही साथ मैं बता देता हूँ क्वेश्चन नंबर 21, 22, इसमें आप लोगों को क्या बनाना है, दर्शाना है। अ, देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आपको, अ, नक्शे में भारत के मानचित्र में आपको दर्शाना है। तो मानचित्र में किस प्रकार से दर्शाना रहता है, इसके लिए हमने अलग से वीडियो प्रोवाइड आपको करवा दिया है, आप वीडियोस में जाकर देख सकते हैं। या अगर आपको नहीं मिलता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि हम खेतड़ी कहाँ पर लिखें, पलक कलपक्कम परमाणु संयंत्र कहाँ पर लिखें और नरोरा परमाणु या संयंत्र कहाँ लिखे, सब मैं बता दूंगा आपको। मुंबई हाई कहाँ लिखे मैंने नक्शे में बता रखा है, ठीक है। तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि मानचित्र का क्वेश्चन सही कैसे करें, कमेंट में बताइए, ठीक है, तो मैं बता दूंगा आपको। ओके, ये सभी क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए। ये क्वेश्चन ही आपको परीक्षा में 7 मार्च का जो आपका पेपर रहेगा उसमें आपको देखने को मिलेंगे। तो जितने भी दोस्त हमारे लाइव क्लास में जुड़े हैं आप सभी एक बार शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों को। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही जो दोस्त ऐसे हैं जो लाइव क्लास में नहीं जुड़ पाए, बाद में इस वीडियो को देख रहे हैं, आप भी अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी आपको करना है शेयर करने के बाद, और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, जिससे आपकी उपस्थिति हो सके। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं हम अगले सब्जेक्ट के साथ। धन्यवाद।